मैं पूछना चाहूँगा कि हमारे जो नेता है राजीव, स्वर्गीय राजीव गांधी जी, राजीव गांधी जी के भी भाई थे संजय गांधी जी। आज संजय गांधी जी का परिवार भारतीय जनता पार्टी में है, उनके बेटे वरुण गांधी, मेनका गांधी जी सब बीजेपी में है, और हमारे राहुल गांधी जी, प्रियंका गांधी जी कांग्रेस में है। तो क्या उनके परिवार बीजेपी में होने के वजह से तो राहुल गांधी जी को कांग्रेस में नहीं रखना चाहिए? आज अगर ये उनके साथ हो रहा है तो उनका भी परिवार बीजेपी में है, चलो उनका छोड़ दो। आप अगर बात करेंगे तो मुझे जो जानकारी है कि अब भी अगर हम बात करें तो अब भी कर्नाटका में बी एन बच्चे गावड़ा जी है, जो एक कांग्रेस, जो कांग्रेस पे थे कभी, अभी बीजेपी के सांसद है। उनके बेटे शरद कुमार बच्चे गावड़ा कांग्रेस के एमएलए है। तो एक बच्चे गावड़ा जी जो है वो कांग्रेस के एमएलए है, उनके पिताजी बीजेपी के एमपी है। कर्नाटका में और एक बात है, और एक गावड़ा जी है जो उनका बेटा एमएलए है कांग्रेस का, और उनके जो पिताजी है वो जेडीएस के एमएलए है, सिटिंग एमएलए। हमारे वरिष्ठ नेता ए के एंथनी जी वो सीडब्ल्यूसी में है, उनके बेटे बीजेपी में है। एक मेरे मित्र है जो किसी भी के अगेंस्ट मुझे कुछ है नहीं, ये जो नाम मैं ले रहा हूँ, एक मेरे मित्र है वैभव वालिया जी जो कम्युनिकेशंस डिपार्टमेंट के हेड है पूरे कांग्रेस पार्टी के, उनके पिता बीजेपी के सीनियर लीडर है। तो मेरा क्या यही दोष है कि मेरा सरनेम वालिया या गावड़ा या एंथनी नहीं है और मैं एक सिद्दीकी हूँ? क्या मुझे सिर्फ इसीलिए टारगेट किया जा रहा है क्योंकि मैं एक मुसलमान हूँ? ये पार्टी को जवाब देना पड़ेगा, क्योंकि ये एक ही उदाहरण नहीं है कि मेरे अगर पिताजी एनसीपी में जाए तो अलग-अलग आइडेंटिटी होती है। मैं बोल बात करूं तो राहुल गांधी जी के खुद के परिवार वाले वरुण गांधी जी बीजेपी में है, तो क्या उनको कांग्रेस में नहीं रहने का अधिकार है? क्या एक इंसान को अपने व्यक्तित्व तौर पे आप पर्सनल डिसीजन नहीं ले सकते हो? क्या बच्चे गावड़ा जी के जो पिताजी है वो लोकसभा के भारतीय जनता पार्टी के सांसद है, वो बेटा कांग्रेस में है तो वो गावड़ा है, बच्चे गावड़ा जी है तो वो कर सकते हैं, और एक अगर मुस्लिम है तो वो नहीं कर सकते। 2019 की अगर मैं बात करूं तो हमारे को कहा गया था कि नहीं, मैं वांद्रे पूर्व से जब टिकट मांग रहा था, पिताजी तो हमेशा वांद्रे वेस्ट से इलेक्शन लड़ते थे, तब बोला गया था कि नहीं, हम एक फैमिली में दो टिकट नहीं दे सकते। मगर आप देश में देख रहे हो कि एक नॉन मुस्लिम फैमिलीज में तो चार चार पाँच पाँच टिकट मिलती है एक फैमिली में। महाराष्ट्र की बात करूँ तो हमारे धीरज देशमुख जी, अमित देशमुख जी एक ही परिवार में उनको टिकट मिल जाती है। जब राणे साहब हमारे पार्टी में थे तो बाप बेटे को भी टिकट मिलती थी, भाइयों को भी टिकट मिलती थी। तो क्या ये रूल्स एंड रेगुलेशन जो है वो सिर्फ मुसलमानों के लिए है?
क्योंकि जब हम देखते तो नहीं, मेरे, मेरे बहुत अजीज दोस्त है धीरज दादा, अमित दादा, मैं रिस्पेक्ट करता हूँ उनको, राणे फैमिली से भी हमारे अच्छे ताल्लुक है सबसे, उनसे कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत ये है कि जो नियम और कायदे सबके लिए बनाए जाते हैं वो जब एक मुस्लिम आता है तो उसके लिए ही क्यों चेंज किए जाते हैं? मेरा यही क्वेश्चन है कि इसमें क्यों चेंज हुआ जाता है।